नमस्कार दोस्तों, मैं Vishnudhari Singh, advocate Vishnudhari Singh legal channel में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का मेरा वीडियो है सुप्रीम कोर्ट का इम्पोर्टेंट जजमेंट के ऊपर में। दोस्तों, अब मेरी कोशिश रहेगी प्रत्येक सप्ताह आप लोगों को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का Property से संबंधित कोई महत्वपूर्ण निर्णय या लीडिंग केसेस को आपके सामने वीडियो के माध्यम से प्रस्तुत करूं। तो आइए दोस्तों, एक नए केस के साथ मैं आपसे मुखातिब हूं। दोस्तों, आज के वीडियो बनाने का मेरा मूल टॉपिक है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के अनुसार पुश्तैनी संपत्ति में 2005 के पहले भी महिलाओं को अधिकार मिलेगा कोपार्सनर के रूप में, यानी पुरानी से पुरानी संपत्ति में भी महिला या बेटियों को अपने पिता की संपत्ति में अधिकार है, अगर 2005 के पहले भी उसके पिता मर गए हैं तब भी। सर दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, 2005 में एक पार्लियामेंट्री अमेंडमेंट के द्वारा हिंदू सक्सेशन एक्ट की धारा 6 में एक संशोधन किया गया। इस संशोधन के अनुसार बेटियों को भी बेटा के समान बराबर हक अपने पिता और पुश्तैनी संपत्ति में दिया गया। 2005 के पहले ऐसी प्रावधान नहीं थी दोस्तों। 2005 के पहले सिर्फ बेटी को सर्वाइवरशिप के अंदर में बहुत थोड़ा सा हिस्सा दिया जाता था, तो वो न के बराबर था दोस्तों। लेकिन 2005 के पार्लियामेंट्री अमेंडमेंट के बाद बेटियों को भी अब पिता या पुश्तैनी संपत्ति में बराबर का हिस्सा मिलने लगा। लेकिन दोस्तों, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में हाल फिलहाल में एक निर्णय हुआ है 2020 में। केस का नाम है दोस्तों विनीता शर्मा वर्सेज राकेश शर्मा। ये 2020 के अगस्त महीने में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया। अपने इस महत्वपूर्ण फैसले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बेटियां तो सदैव बेटियां ही होती है, उनको बेटे के समान हक मिलना चाहिए। तो दोस्तों, अपने इसी फैसले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 2005 के पहले भी अगर पिता की मृत्यु हो गई है और परिवार में रजिस्टर्ड डीड से बंटवारा अगर नहीं हुआ है या कोर्ट के द्वारा फाइनल बंटवारा नहीं हुआ है, ऐसी परिस्थिति में बेटियों को भी अपने पिता की संपत्ति या पुश्तैनी संपत्ति में बेटे के समान बराबर हक मिलेगा। दोस्तों, आजकल अधिकांश केस में देखते होंगे दोस्तों आप लोग कि परिवार में आपसी बैठ करके पंचायती से बंटवारा हो गया या आपस में लोग पारिवारिक बंटवारा कर लें, उसमें बेटी है तो उसको छुपा दिए कि बेटी का कोई शेयर नहीं है। ऐसी परिस्थिति में उन सारे बंटवारा को रीओपन बेटी करवा सकती है दोस्तों। अगर सिर्फ दो तरह का बंटवारा, एक जैसे कि रजिस्टर्ड बंटवारा हो चुका है और दूसरा दोस्तों टाइटल पार्टीशन सूट का डिग्री तक हो गया हो, प्रिलिमिनरी डिग्री अगर हुआ है दोस्तों, उसे भी रीओपन करवा सकती है बेटी। अगर फाइनल डिग्री तैयार हो गया है दोस्तों उसमें बंटवारा के बाद में, तब ऐसी स्थिति में बेटियों का अधिकार समाप्त हो जाता है दोस्तों। फिर भी दोस्तों चार ऐसी परिस्थिति है कि पहले के भी बंटवारा में जिसमें पिता मान लीजिए 80 में, 82 में, 85 में, 90 में मर गए, उस स्थिति में भी अगर बेटियों के साथ ये चार कंडीशन हुआ है तो पुनः बेटियों को अधिकार दिया जाएगा दोस्तों। वो चाहे तो अपने बंटवारा को रीओपन करवा सकती है, लेकिन सिर्फ पारिवारिक बंटवारा में दोस्तों। पहला है कि उस समय महिला माइनर थी, दूसरा है कि महिला के साथ फ्रॉड हुआ, तीसरा है कि बेटी तो जन्म ली लेकिन बेटा नहीं था तो कोई बाप जो है किसी को गोद ले लिया और गोद लिए हुए पुत्र को सारी संपत्ति दे दिया, फिर ऐसी स्थिति में भी बेटी को समान हक दिया जाएगा दोस्तों। और चौथा है दोस्तों डिक्लाइन एज ए कोपार्सनर, उसको सहभागिता से समाप्त कर देना, यानी उसका नाम अंशधारी से हटा देना। इन चार परिस्थितियों में दोस्तों अगर पूर्व का कोई भी पारिवारिक बंटवारा हो चुका हो किसी भी तरह का, सिर्फ रजिस्टर्ड डीड और कोर्ट के द्वारा फाइनल डिग्री तक का जो बंटवारा नहीं हुआ, इसी दो परिस्थिति में बेटियों को हक नहीं मिलता। वरना हर एक परिस्थिति में अगर परिवार में कोई भी पारिवारिक बंटवारा हुआ है, पंचनामा से हो चाहे जिस माध्यम से हो, उस बंटवारा को भी रीओपन बेटी करवा सकती है और अपना हिस्सा अपने पुरानी संपत्ति में भी, पुरानी पुश्तैनी संपत्ति में भी ले सकती है दोस्तों। हाँ दोस्तों, अगर कोई बेटी अपना हक त्याग कर देती है अपने बाप, अपने भाइयों के पक्ष में, वैसी परिस्थिति में वो हिस्सा नहीं ले सकती है दोस्तों, लेकिन सिर्फ हक त्याग की परिस्थिति में, अन्यथा हर एक परिस्थिति में अब बेटियों को भी बेटा के समान हक दिया जाता है दोस्तों, चाहे 2005 के बाद उसके पिता मरे या 2005 के पहले पिता मरे। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का यह काफ़ी इंपॉर्टेंट जजमेंट है दोस्तों, विनीता शर्मा वर्सेज राकेश शर्मा, इस जजमेंट को याद रखेंगे। तो दोस्तों यहीं पर हमारा यह वीडियो संपन्न हुआ। अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने साथी और संगियों को शेयर करें, ताकि उन लोगों को भी अगर इस जजमेंट की आवश्यकता है तो इस वीडियो के माध्यम से वो देखें और न्यायालय में जाकर के अपना शेयर पुश्तैनी संपत्ति में 2005 के पहले भी जिनके पिता का डेथ हो गया है वो बेटी चाहे तो ले सकती है। धन्यवाद दोस्तों, अब विशेष अगले वीडियो में।